केल राहुल ये कमाल लाजवाब बल्लेबाज जब भी अपने रंग में होता है इन्हें बल्लेबाजी करता देखना दिल को सुकून देने वाला होता है IPL के मंच पर साल दर साल इस खिलारी ने रनों काम बार लगाया है और अब इस सिजन भी एक नई टीम के कप्तान बनने के बाद एक बार फिर कप्तानी पारी खेल करना केवल सभी क्रिकेट फैंस का दिल जीता है बलके एक ऐसी उपलबधी हासिल कर ली है जिसे आज से पहले कि इसी भी खिलारी ने अपने नाम नहीं किया है तो आकिर लखनौ सुपर जायंट्स के कप्तान केल राहूल ने बनाया IPL में कौन सा वर्ल रेकॉर्ड इस रिपोर्ट में हम आपको देंगे पूरी जानकारी 16 अप्रेल को मुंबई के CCI क्रिकेट स्टेडियम में लखनौ सुपर जायंट्स के कप्तान केल राहूल ने मुंबई इंडियन्स के खिलाफ एक एतिहासिक पारी खेल कर सभी क्रिकेट फैंस का दिल जीत लिया है लखनौ की कप्तान राहूल जिनका अभी तक इस IPL सीजन में बला उस अंदाद से नहीं बोला था आज उन्होंने मुंबई में एक कमाल लाजवाब पारी खेल कर अपने सौवें IPL मुकाबले को एतिहासिक बना दिया है आपको बताने के मुंबई के खिलाव टॉस हार कर पहले बल्ले बाजी करते हुए लखनौ सौपर जैंट्स ने 20 ओवर में 199 रनों का बड़ा स्कोर खड़ा किया जिसमें सबसे जादा योगदान लखनौ के कप्तान केल राहूल का रहा है राहूल ने शुरुआत से लेकर अंत तक शांदार बल्ले बाजी की और अपनी पारी में 60 गेंदों का सामना करते हुए 9 जोके और 5 जखके की बड़ुलत एक यादगार अपने आईपियल करियर का तीसरा शतक लगा कर एक साथ कई रिकॉर्ड्स की जड़ी लगा दी है मुंबई के खिलाफ लगाया गया केल राहूल का शतक बतौर कप्तान उनका दूसरा शतक था और उनसे जादा विराट कोहली ने अपने कप्तानी में 5 शतक लगाए है वहीं राहुल ने मुंबे इंडियन्स के खिलाफ दूसरा शतक जड़ा है और एक ही विरोधी के खिलाफ दो शतक लगाने वाले केल राहुल आईपियल इतिहास के चौथे बल्लेबाज बन गए हैं। उनसे पहले ये करिश्मा कृषगेल ने पंजाब किंग्स के खिलाफ, ड दस में से कितने अंक देना शाहेंगे। अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। और क्रिकेट की जुड़ी सभी खपनों के लिए सब्सक्राइब कर लीजे हमारे योटूब चैनल क्रिकेट इन इंडिया को। वीडियो अच्छी हो तो इसे ल बेल आइकन को प्रेस करना बिलकुल ना भूले।